हेलो एवरिवन अभी मम्मी मेरे घर पर आई हुई है और मम्मी ने आप लोगों के साथ शेयर करी थी भरवा करेला की रेसिपी जो किatinा आपद लोगों ने बहुत ही ज़्यादा लाइक करी तो अभी चल रहा है आम का सीजन तो यह देखिए कई तरह की विशेशता हैं हैं मम्मी बहुत तरह की टिप्स देने वाली हैं आखरी तक आप इस वीडियो को ज़रूर देखेगा ताकि आप भी उन टिप्स को फॉलो करके यह रेसिपी बना सकें इस आम की रेसिपी को अगर आप फॉलो करेंगे तो आम का तो चलिए फिर बनाना चालू करते हैं और मम्मी यूस करने वाली एक दम पार्म परिक तरीका जिससे कि हमारा आम का चार बने का बहुत ही टेस्टी तो मेरा नाम है लेलिता और आप देख रहे हैं सेवनी स्टार किचन तो हमलोगों या पर तीन किलो आम ले लिए हैं यह आम जो है यह अचार वाले इस्पेशल आम जिसमें जाली पड़ जाती है यानि की ठोड़ी ंट बेहरे ने करते हैं चलिए अब इनए सबसे पहले हमें इस पूराख़ नहीं करना ए इसकी भेड़ी होती है यानी जो इसकी top होता है काले रंका उसको कट करके हमें पानी में डालके इसे 2 गंटे तक रखना है तो ममी सबसे पहले वही करने जा रही है एसको पाणी में जो हम दो गंटे तक ढालके रखेंगे तो इसके चूपी निकल जाएगा तो इससे जो है हमारा आचार कभी खराब नहीं होगा तो ये आम सारे के सारी धेपी कट कर लिए है मम्मी ने और ये धोकर अच्छे से हमने पहले से ही लिए थे तो इसे हम बस इस पानी में दो घंटे के लिए रखेंगे उसके रखेंगे उसके बाड डारेक्ली हमें इसे यूज कर लेना है चलो अब ये मेरा आम जो मैंने इसमें काट कर रखा था इसका ढडेपी इसको दो घंटे हो गए हैं अब इसको मैं पानी से निकाल करके इसको कपड़े से पोंच के थोड़ा फिर इसको चार तुकड़े काटूंगे। Baltimore 8 तुकड़े बनाओंगे। जिससे ज्यादा बड़े बड़े आम के जो टुकड़े होते हैं वो सही नहीं रहते हैं, क्योंकि आधा खाते हैं, आधा हम लोग फैक देते हैं, इसलिए आठ टुकड़े अगर हम करते हैं, तो उसमें सही रहता है खाने में भी. झाले तो नहीं, चाले हम सही इचलों से ओ narcmmny souvent करते हैं, ज़जज़े नहीं हम इल हैं, आधा हैं, जआ प।ब़े आम सही रह हैं, जो शक्याद़ये चारे हैं वो मचल के प्सकते हैं, जबड़े आटनियए जुक रख को बलिश्में वह जब बड़े हैं, चाले ह tagईके तो कि अब ये साथ के साथ हम इसका बीज भी निकालते जा रहे हैं जिससे कि हम ये निकाल रहे हैं ऐसे आप भी इसको बीज को निकाल करके अलग कर देना इसमें अगर बीज रहेगा ना तो इसमें कड़गापन आ जाता है अच्छा नहीं लगता है इसलिए इस बीज को निकाल करक अब ये देखिए ये याम जो है ना ये थोड़ा सा पीला पीला सा हो गया है इसलिए इस आम को हमें नहीं लेना है क्योंकि अगर ये याम उसमें हम डाल देते हैं तो इसका स्वात खराब हो जाएगा इसलिए हम इसको अलग रख देंगे अब हमने ये सारे औ अब हम इसको अच्छी तरह से मिला लेते हैं इसके बाद हम 3-4 घंटे के लिए अच्छी धूप में रख देते हैं जिससे ये इसका पानी मर जाए ये 200 ग्राम हमने संप ले लिया है और 50 ग्राम पेली सरसो और 4 चम्मच ये मेथी का दाना ले लिया है अब हम तीनों को भूने अब हम इसको भूनने जा रहे हैं अब हम इसको थोड़ी देर हाई प्लेन पे भूनेंगे इसके बाद जब ये थोड़ा गरम हो जाएगा तो इसको मीडियम पे कर देंगे और इसको भूनने में एक से दो मिनट तक लग जाएंगे जब इसमें अच्छी तरह से खुस्बू आने लग जाएगी तब आपको पता चल जाएगा कि ये मेरी सौफ तयार हो गई अब इसको हम भूनते समय लगातार चलाते रहेंगे अगर नहीं चलाएंगे तो नीचे जलने लग जाएगा इसलिए हम इसको लगातार चलाते रहेंगे अब देखो अब ये भूनके तयार ह हो गया है अब इसको हम कडाई से निकाल लेंगे अब हम इसको पीली सर्सों को इसमें डाल दिये अब हम इसको भूनेंगे हम थोड़ा कम करके मीडियम करके भूनेंगे ताकि यह जलेना अब लगातार इसको चलाते रहेंगे कि इसमें चटकने की आवाज आने लगेगी तो यह समझ लेना कि यह भून गया अब यह चटकने लग गया है अब यह भून के तयार हो गया है अब मैं इसको उतार लेते हूं यह जो मेथी के दाने हमने चार चम्मच लिये थे अब इसको हम भून रहे हैं अभी यह एक मिनट में जब थोड़ा ब्राउंड हो जाएगा हम इसको उतालेंगे है कि न बून गया यह अब हम इसको उताल लेते हैं इसको इसको पीष लेगे में इसको जादा बारिक नहीं करना है जिससे यह मसाला अगर जूदा बारिक हो जाता है तो उसमें जम जाता है इसलिए इसको थोड़ा दरदरा पीशते हैं अब ये आम हमने इसमें नमक और हल्दी लगा करके दो घंटे रख दिये थे इसको रखने के बाद हमने इसको निकाल के ऊपर धूप में सुखाया धूप में सुखाते समय इसमें जो नीचे पानी निकला ह तो निकला हमने पैक दिया इसको हमने फिर चत पे दो घंटे सुखाये मसाले हमारे ठंडी हो गए है अब एक चम्मच ये कलनोजी भी हम उसी में पीस के डाल देंगे अब ये मसाले हमने इसमें जो पीसे थे ये रख लिये हैं अब इसमें हम दो चम्मच हल्दी डाल देते ह है इसमें दो चम्मच कस्मीरी लाल मीरज डाल देते हैं और एक चम्मच हींग डाल देते हैं अब इसमें हमने ये चार चम्मच नमक डाल ले लिए हैं अगर आपको च्वाद अनुसार और डालना हो तो ले लेना अब ये कप हमने इसमें तेल डाला है जो की तेल हमने पहले गरम किया है, गरम करके जब अच्छी तरह से गरम हो गया, तो हमने इसको ठंढा किया है, ठंढा करके फिर हमने इसको अब इसमें मिला रहे है, तेल मिक्स कर देंगे, मसाले और तेल को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जैसे कि आप देख रहे हैं यह इसको अब हम अच्छी तरह से इस आम में निक्स कर ले अब इसको आम के अचार को भने यह पूरा मिक्स कर लिया अभी मिक्स करके अब हम यह कांच का बरतन लेते हैं जिसमें हम अचार को ऐसे करके भर देते हैं कि अब यह आपका आचार बन के तयार हो गया अब इसको हम चार पाच दिन तक दूप में सुखा लेंगे और इसमें यहां तक यह तोड़ा सा उसके नीचे यह तेल यहां तक आना चाहिए यहां तक तेल डाल देंगे हम ताकि यह खराब नहीं होगा दो साल तक अगर रखे रहेंगे इसको ऐसे यह आचार आपका खराब नहीं होगा अब यह जैसे की बारीश कमावसम आजाता इधर बारीश कमावसम आएगा तो थोड़ा सा इसमीं सीलना जाती ठंठा हो जाता तो बीक बीच में अब तोड़े थोड़े धूप इसमें डिखाते रहना, जिससे से इसको शीलन पहुचे, कि पहुचने से इसमें थोड़ी खराबी आने का संभव होता है, वैसे तो खराब नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत संभव रहता है, इसलिए थोड़ा सा बीच-बीच में आप इसको धूप दिखा लीजियेगा। इसके बाद इसको पूरा भरके तयार हो गया है। अब उसमें उपर से कप्ड़ाबाध्य के पांच दिन कर धूप में डाल दो पांच दिन तक धूप धुप दिखाकर जिखाने के बाद भिखायने के भार एसमें ढकन लडगा के रख देना और इसको कोई जैसे कभी आदमी मासिक होता है, मासिक धर में इसको दूर बचार के रखना है, कभी मासिक धर मोले को इसको छून नहीं देना है, और ना इसमें उसका परचाही भी पढ़नी है, मेरा बनाया हुआ अचार आपको अगर थोड़ा कभी पसंद आया हो, तो आप इ